दोस्तों आज के वीडियो में आपको whatsapp की कुछ ऐसी सेटिंग्स बताने वाला हूँ, कुछ ऐसा फीचर बताने वाला हूँ जो कि न्यू अपडेट होने के बाद आया है और हो सकता है आपको ये पता नहीं हो। जो फीचर मैं बताने वाला हूँ वो काफ़ी ज़बरदस्त का फीचर है। बस एक बार आप इस फीचर को देख लोगे तो इस फीचर के दीवाने हो जाओगे। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम ना गवाते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि आखिर whatsapp new update के बाद कौन-कौन सा फीचर लाया है। दोस्तों आ चुके हैं हम अपने फ़ोन स्क्रीन पे, तो चलिए जानते हैं whatsapp का जो न्यू फीचर ऐड किया गया है वो कुछ मज़ेदार फीचर्स। तो उसके लिए आपको क्या करना है, whatsapp पे जाना है। whatsapp पे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे सबसे पहले क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सबसे नीचे में सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ एक टैब ऐड किया गया है जो कि आप देख सकते हो फेवरेट का, तो उस पर आपको क्या करना है, क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐड फेवरेट। तो क्या करना है, ऐड फेवरेट का जो प्लस वाला आइकन दिख रहा है वहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ बहुत सारा कॉन्टैक्ट देखने को मिल जाएगा। तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ से किसी भी कॉन्टैक्ट को अपने फेवरेट कॉन्टैक्ट में सेव कर सकते हो। जैसे मेरे में ये माँ वाला है, उसको मैं अपने फेवरेट कॉन्टैक्ट में सेव करता हूँ। तो क्या करूँगा, इस माँ वाले ऑप्शन पे यहाँ टैप करके आप दूसरे पे भी कर सकते हो। जैसे आप चाहो तो, जैसे आप देख सकते हो जितना पे चाहो उतना पे कर सकते हो। फिलहाल मेरे को इतना करना नहीं है तो मैं आपको एक ही करके दिखा रहा हूँ। तो मैं जो सेलेक्ट किया हूँ उसको सेलेक्ट करेंगे और नीचे यहाँ डन का एक ऑप्शन दिख रहा होगा उस पर क्लिक कर देंगे। अब आप देख सकते हो यहाँ पे माँ जो कॉन्टेक्ट है मेरा वो फेवरेट वाले में चला गया है। अब इससे बेनिफिट आपका क्या होगा, तो आप यहाँ से बैक आओ, आ गए हो आप मेन स्क्रीन पे। तो आपको जैसे मैसेज करना होता है तो यहाँ पे आपको एक चैट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। लेकिन आप में हो सकता है कि बहुत सारा चैट लगातार आने की वजह से आपका कोई फेवरेट बंदा होगा जिससे आप बहुत ज़्यादा चैट करते होगे, उसका मैसेज जो है काफ़ी नीचे चला जाता होगा, तो आपको ढूंढने में परेशानी होता होगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, वो फेवरेट वाला जो आप ऐड किए हो तो सिंपली आपको यहाँ ऑल पे दिख रहा होगा, तो क्या करना है, सीधा फेवरेट वाले ऑप्शन पे यहाँ ले जाना है। अब आप देख सकते हो फेवरेट वाले ऑप्शन पे ले गए तो यहाँ पे जो मैं ऐड किया था वो आ चुका है। तो क्या करना है, सीधे इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ से चैट कर सकते हो। तो है ना ये कमाल का फीचर। अब आपको यहाँ से दूसरा सेटिंग करना है। दूसरे सेटिंग के लिए भी आपको थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर से सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे जाना है। उसके बाद आपको यहाँ प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा रीड रिसिप्ट्स का, जो कि यहाँ से इनेबल दिख रहा होगा। तो आप अगर इसको डिजेबल कर देते हो तो आपको अगर कोई मैसेज सेंड करता है और आप उसको सीन कर लेते हो मैसेज को, फिर भी सामने वाले को ब्लू टिक नहीं जाएगा, डबल टिक दिख जाएगा, लेकिन ब्लू टिक जो जाता है सीन करने के बाद वो सामने वालों को बिल्कुल भी नहीं दिखेगा। तीसरे सेटिंग की तरफ चलते हैं, जो कि ये सेटिंग नहीं है।
ये एक ट्रिक कह सकते हैं। जैसे हमारे फ़ोन में बहुत कुछ सेव करना होता है या फिर कोई ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स ही आ गया तो हम उसको सेंड नहीं कर सकते हैं। अगर वो पर्सनल है तब तो हम पर्सनल ही रखेंगे उस डॉक्यूमेंट्स को। पर्सनल रखने का मतलब ये है कि ना ही आप किसी कॉन्टैक्ट को उस डॉक्यूमेंट्स को सेंड कर सकते हो और ना ही किसी ग्रुप में। लेकिन आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ट्रिक लगाना है। ट्रिक लगाने के लिए सबसे पहले आपको थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे जाना है। उसके बाद आपको यहाँ न्यू ग्रुप का ऑप्शन देखने को मिलेगा, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ दो तीन जन को ग्रुप में ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ नीचे डन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ग्रुप का नेम डाल देना है। नेम डालने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ डन वाले ऑप्शन पे नीचे क्लिक कर देना है, आपका ग्रुप तैयार हो जाएगा। यहाँ पे मेरा ग्रुप एक तैयार है। ग्रुप पे क्लिक करने के बाद क्या करना है, आपको ग्रुप का जो नेम दिख रहा है वहाँ पे टैप करना है। टैप करने के बाद आपको नीचे यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा मेंबर। अगर हम कोई ग्रुप क्रिएट करते हैं तो उसमें तो कम से कम दो तीन बंदा होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे आपको मेंबर में एक ही मेंबर दिख रहा होगा जो कि मैं खुद हूँ। तो मैं क्या किया हूँ, ग्रुप बनाते टाइम जिस जिस को ऐड किया था उसको क्या किया हूँ, यहाँ से रिमूव कर दिया हूँ। तो आपको भी सेम करना है, आपको सबको रिमूव कर देना है, सिर्फ सिंगल आप उस ग्रुप में रह जाओ। जैसे मेरे में मैं अकेला इस ग्रुप में अभी हूँ, तो मैं इसमें क्या करता हूँ, इस ग्रुप में अपना कोई डॉक्यूमेंट्स या फिर कोई सा भी फ़ोटो वीडियो कुछ भी यहाँ पे क्या करता हूँ, सेफ रहे इस कारण इस ग्रुप में डाल देता हूँ और मैं अकेले ही सीन करता हूँ इस ग्रुप में, कोई दूसरा है नहीं। तो ये ट्रिक आपको कैसा लगा आप ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब आपको अगला फीचर बताता हूँ। जैसे आपका कोई फेवरेट कॉन्टैक्ट या फिर फेवरेट ग्रुप या फिर कोई कुछ फेवरेट है जिसको आप सबसे ऊपर में लाना चाहते हो। जैसे मेरे में एक कॉन्टैक्ट है, आप देख सकते हो माँ वाला कॉन्टैक्ट है जो बहुत नीचे जाके दिख रहा है। तो इसको हम क्या करना चाहते हैं, कितना भी मैसेज आए लेकिन ये जो कॉन्टैक्ट है हमको सबसे ऊपर में ही देखे। उसके लिए क्या करना है, आपको इस कॉन्टैक्ट पे थोड़ा देर टैप करके रखना है। टैप करने के बाद ऐसा ऑप्शन आपके सामने खुल के आ जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको पिन का, उस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और छोड़ देना है। बस अब आप देख सकते हो कि ये जो माँ वाला कॉन्टैक्ट है वो सबसे ऊपर चला गया है और कितना भी कोई मैसेज करे ये कॉन्टैक्ट यहीं का यहीं रहेगा, वो सबसे ऊपर में ही रहेगा। इसी तरह से आप किसी ग्रुप में भी कर सकते हो। जैसे इस ग्रुप पे करना है तो इस ग्रुप पे आपको क्या करना है, टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ से पिन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आप इस पे भी चाहो तो पिन कर सकते हो, तो आपका सबसे ऊपर में दिखेगा। जैसे मैं यहाँ पे एक ग्रुप को और एक कॉन्टैक्ट को पिन किया हूँ तो आप देख सकते हो ये दोनों सबसे ऊपर में ही दिख रहा है, बाकी उसके नीचे ही आपको कोई अलग कॉन्टैक्ट देखने को मिलेगा। तो है ना ये भी कमाल का सेटिंग। तो आपको इन सभी फीचर में से कौन सा फीचर अच्छा लगा है ये कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, राधे राधे।